Hello everyone, this is Manish, welcome back to our YouTube channel Corpus Juris. आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं reasoning के बारे में। जो reasoning में आपको हम देखेंगे सदृश्यता से संबंधित, जिसे हम लोग analogy के नाम से जानते हैं। ये हमारा लेक्चर नंबर फर्स्ट है। तो इसमें हम लोग समझेंगे कि सदृश्यता क्या होता है और साथ ही साथ जो है उससे संबंधित जो क्वेश्चन होते हैं वो भी देखेंगे। ये जो वीडियोस लेक्चर है वो उन बच्चों के लिए ज़्यादा इम्पोर्टेंट है जो SSC CGL का प्रिपरेशन कर रहे हों या SSC GD का प्रिपरेशन कर रहे हों, ठीक है, या वनडे एग्ज़ाम जो भी होता है उन सब में प्रिपरेशन कर रहे हो, तो जहाँ पे ये reasoning जो है काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है, ठीक है। देखो, सदृश्यता का मतलब होता है analogy, ठीक है। analogy में हम लोग क्या देखेंगे, और तो analogy में क्या होता है, इसमें किसी, इसका मतलब है कि किसी शाब्दिक अर्थ की समानता, शाब्दिक अर्थ की समानता, सदृश्यता का मतलब ही होता है समानता। अब उसमें पहचान करना है कि कौन किससे संबंधित है, ठीक है। अगर इसमें क्या होगा कि चार जोड़े दिए रहेंगे, ठीक है। जैसे एक एग्जाम्पल हम लेकर के समझाते हैं आपको और अच्छे समझ में आएगा। जैसे कि मान लीजिए यहाँ पे लिखा हुआ है ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया का संबंध कैनबरा से है, ठीक है। तो ऐसे करके दिया रहेगा और ये बोलेगा कि नेपाल का संबंध, ठीक है, कहाँ से होगा, ठीक है। तो ये चार जोड़े होंगे, एक जोड़ा यहाँ से यहाँ तक, और ठीक ऐसे ही हमको रिलेशन इसमें दिखाना है। तो जो रिलेशन इनके इनके बीच होगा ना, वही रिलेशन यहाँ पे। अब सबको ये पता होना चाहिए कि जो ऑस्ट्रेलिया होती है, ऑस्ट्रेलिया का कैपिटल क्या है, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया का कैपिटल जो है कैनबरा है, ठीक है। तो उसी तरह से नेपाल का जो कैपिटल होगा वो क्या होगा, तो नेपाल का कैपिटल जो है काठमांडू होगा। जिस प्रकार जो है कैनबरा क्या है, ऑस्ट्रेलिया की राजधानी है, उसी तरह से यहाँ पे जो क्वेश्चन मार्क है यहाँ पे हो जाएगा काठमांडू, ठीक है। तो काठमांडू की किसकी कैपिटल है, तो नेपाल की कैपिटल है। तो इस तरह से हम लोग समझ लेंगे कि कैसे जो है यहाँ पे ये बता रहा है। तो कहीं ना कहीं दो रिलेशन दिया रहेगा। एक और एग्जांपल हम लेके समझते हैं, जैसे कि मान लीजिए समय, यहाँ पे लिखा हुआ है समय का संबंध जो है सेकंड से है, ठीक है, समय का संबंध सेकंड से है। तो ये ऐसे ही आवृत्ति का संबंध किससे होगा, क्वेश्चन मार्क है। तो हमको ये पता चलता है कि समय से समय का मेजरमेंट हम किस में करते हैं, सेकेंड में। उसी तरह से आवृत्ति का मेजरमेंट किस में करते हैं, यानी कि किस चीज़ का मात्रक आवृत्ति है, ठीक है। तो ये हमको पता चला कि ये जो है, जो आवृत्ति का मेजरमेंट है वो हर्ट्ज में होता है। तो यहाँ पे जो है हम उन उन चीज़ों को देखेंगे कि इससे रिलेटेड देखो हर एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं और पूछे जाते हैं। तो सबसे पहले एक इसका जो कैटेगरी है उसको हम देख लेते हैं। अभी हम लोग ये सीखें कि किस हिसाब से क्वेश्चन ये पूछे जाते हैं, ठीक है। तो इसमें जो पहला नंबर आता है उसमें हम देखते हैं पहला नंबर क्या कहता है। तो पहला नंबर इसमें आता है कि जो इसका टाइप्स है, तो हमने देखा कि ये पहला जो आता है वो शब्द सदृश्यता या समरूपता है, ठीक है। ये क्या है, सद सदृश्यता या समरूपता। उसमें हम देश और राजधानी के बारे में देखेंगे तो देश और राजधानी में आपको ये कुछ जो जनरल नॉलेज के टाइप का है ना, इसको याद करना पड़ेगा, क्योंकि वहाँ पे आ जाएगा तो फिर ये तो जब तक पता नहीं रहेगा तब तक कैसे हम लोग कर पाएंगे। तो उसमें जैसे मान लेते हैं जापान, जापान जो देश है उसकी राजधानी क्या है, टोक्यो है, ठीक है। उसी तरह से अगर हम देखें पुर्तगाल की, तो पुर्तगाल की जो कैपिटल है वो है लिस्बन, ठीक है। अब जब तक ये हम नहीं, ये इसको हमको नहीं पता रहेगा तब तक हम रिलेशन नहीं दिखा पाएंगे। उसके बाद अर्जेंटीना, अब यहाँ पूरा तो मैं लिख नहीं पा सकूँगा ना, लेकिन फिर भी कुछ जो इम्पोर्टेंट है उसको मैं दिखा दे रहा हूँ, बाकी आपको लर्न करना है इसको। इसका राजधानी है ब्यूनस आयर्स। मैं उन उनको लिख रहा हूँ जो अब तक पूछे गए हैं, ठीक है। उसके बाद आता है अपना भारत, भारत तो सबको पता है, ठीक है। भारत का क्या है, नई दिल्ली, ठीक है। उसी तरह से अगर देखा जाए तो कीनिया, कीनिया का क्या है, तो कीनिया का है नैरोबी, कीनिया का क्या है, नैरोबी है। उसके बाद आता है फ्रांस, तो फ्रांस का कैपिटल क्या है, पेरिस, ठीक है। ग्रीस का एथेंस है, ग्रीस का एथेंस है। अमेरिका का वाशिंगटन डीसी है। तो ये कुछ हमने इम्पोर्टेंट जो है, अ, देश और उसकी राजधानी हमने लिख करके दिया है, तो आप इसको देखिएगा और जब भी क्वेश्चन आएगा हम एक एक करके जो है डिस्कस करेंगे कि किस तरह से क्वेश्चन पूछा जा रहा है। अब देश और मुद्रा से रिलेटेड भी हम लोग देख लेते हैं। देश और मुद्रा में क्या होता है कि हमको ये संबंध इसमें महत्वपूर्ण विवरण मिल जाएगा कि किससे रिलेटेड है, ठीक है। तो देखो अगर मान लो कि पहला मान लो कि सपोज कर लो ईरान है, ठीक है, ईरान। अब ईरान की हमको मुद्रा पता होनी चाहिए कि ईरान की मुद्रा क्या होती है, रियाल होती है। ये कुछ ना जीएस से रिलेटेड है तुम्हारा, वो लर्न रहेगा तो फिर तभी हम कुछ कर पाएंगे। उसके बाद देखो चिली, चिली है तो चिली की जो मुद्रा होती है वो पीसों में होती है, ठीक है। चीन, चीन की मुद्रा, चीन की जो करेंसी है वो युआन में है, ठीक है। संयुक्त राज्य अमेरिका यूएसए, यूएसए का सबको पता है, ये सिंबल जिसे कहते हैं डॉलर, डॉलर में, ठीक है। उसी तरह से भूटान का, भूटान का नुंगट्रम, ठीक है, और स्पेन का यूरो। और भी कंट्री हैं, ठीक है, जिनका अलग-अलग जो है उनका मुद्रा है, तो इसमें कुछ हमने लिख दिया है कुछ इम्पोर्टेंट जो अब तक एग्ज़ाम में इससे रिलेटेड पूछने के लिए तो बहुत पूछे हैं, लेकिन जो, जो तरीका मैंने बता दिया कि इसका रिलेशन जो है कैसे होता है। जैसे अगर मान लो कि ऐसे दे दिया है कि क्वेश्चन, ठीक है, यहाँ दे दिया कि चिली का, चिली का संबंध जो है पीसो से है, उसी तरह से भारत का संबंध किससे होगा। तो अब हमको ये पता होना चाहिए कि चिली जो है एक देश है और उसकी मुद्रा क्या है, उसकी मुद्रा पीसो है। तो ठीक उसी तरह से भारत एक, भारत एक देश है जिसकी मुद्रा क्या है, रुपया है। तो हम यहाँ पे इसके जगह पे रुपए का सिंबल बना सकते हैं या रुपया लिख सकते हैं, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है कि जब तक हमको ये नहीं पता रहेगा ना तब तक हम इसको बना नहीं पाएंगे, तो इसलिए जो है इसको हमको पता होना काफ़ी ज़रूरी है, ठीक है। अब हम और कुछ देख लेते हैं, जैसे राज्य और उनकी राजधानियाँ। तो राज्य और राजधानियाँ भी हमको पता होनी चाहिए। जैसे अगर तुमसे कोई पूछ ले कि बताओ गुजरात का कैपिटल क्या है, तो गुजरात का कैपिटल पता ही नहीं रहेगा तो कैसे हम वहाँ पे मैच करेंगे। तो ये होता है गांधीनगर। सिक्किम, ठीक है, सारा तो मैं नहीं लिखूंगा लेकिन कुछ लिख दे रहा हूँ। सिक्किम का होता है गंगटोक, तीसरा नंबर आता है तमिलनाडु, तमिलनाडु का क्या होगा? चेन्नई, इसकी राजधानी है। उड़ीसा भुवनेश्वर, उत्तर प्रदेश लखनऊ, ठीक है। उसी तरह से जो है पश्चिम बंगाल का ले लो तो इसका होता है कोलकाता। तो कहने का मतलब ये है कि जितने भी यहाँ पे ये लिख रहे हैं ये तो सब देखना ही देखना है, और जितने भी स्टेट्स हैं, अगर 28 स्टेट्स हैं तो सबकी कैपिटल, ये बेसिक पॉइंट याद रखनी चाहिए क्योंकि इसमें जो है ना थोड़ा सा आपको मिल जाएगा लिखने के लिए, आ, मतलब जीएस से रिलेटेड। यंत्र और मापक भी हमको समझना है क्योंकि यहाँ से भी क्वेश्चन आते हैं, तो यंत्र और मापक के कुछ उदाहरण हम देख लेते हैं। जैसे स्फिग्नोमैनोमीटर है, ये कई बार पूछा है, स्फिग्नोमैनोमीटर किससे, ये ये किससे क्या मेजर करता है? तो ये जो है रक्त दाब को मेजर करता है, ठीक है। और क्या है? हाइग्रोमीटर, तो हाइग्रोमीटर से जो है आर्द्रता मेजर होता है। थर्मोमीटर, थर्मोमीटर से तापमान। अमीटर, ठीक है, अमीटर एक ऐसा डिवाइस है जिससे इलेक्ट्रिक करंट मेजर किया जाता है, ठीक है। उसी तरह से जो है सिस्मोग्राफ, सिस्मोग्राफ क्या है? इसे जो है अर्थक्वेक का मेजर किया जाता है, ठीक है। तो इस तरह से जो है अर्थक्वेक की इंटेंसिटी जिसे कहते हैं, इस तरह से मेजर किया जाता है। तो ये सारी चीज़ें हमको पता रहनी चाहिए, तभी जो है हम उसको मैच करा करके लिख पाएंगे, ठीक है। उसके बाद इकाई और मात्रक में, तो इकाई और मात्रक का भी कुछ देख लेते हैं। जैसे विद्युत धारा, विद्युत धारा का मात्रक होता है एम्पियर, ठीक है। उसके बाद वर्क का यानी कि कार्य का, कार्य का होता है जूल, ऊर्जा का भी जूल होता है। ताप यानी कि टेम्परेचर, टेम्परेचर का होता है केल्विन। प्रेशर यानी कि दाब, इसका होता है पास्कल, ठीक है। पावर का वाट होगा। तो ऐसे ही बहुत सारे और भी इसके मिल जाएंगे, ठीक है। अभी हम कुछ इससे रिलेटेड जो है क्वेश्चन देखेंगे, ठीक है। तो पहले क्वेश्चन यहाँ देख लेते हैं, फिर देन जो है इसका चीज़ें हम सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो क्वेश्चन देखते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन ये है कि सचिन तेंदुलकर जिस प्रकार से, पहला देखो ऐसे कैसे कैसे क्वेश्चन क्वेश्चन पूछा है कि सचिन तेंदुलकर, सचिन तेंदुलकर जिस प्रकार क्रिकेट से संबंधित है, अब पता है नहीं कि किससे संबंधित है, क्रिकेट से। तो उसी तरह से पूछा है कि सानिया मिर्जा किससे संबंधित होंगी, ठीक है। तो सानिया मिर्जा जो है किससे संबंधित है, ये टेनिस की खिलाड़ी हैं। ये किसकी खिलाड़ी हैं, टेनिस की खिलाड़ी हैं। चलो एक और क्वेश्चन देखते हैं। जैसे मान लो ऐसे क्वेश्चन पूछा है, दयालु का संबंध परोपकारी से है, तो किसका संबंध जो है विलापी से होगा, ठीक है। तो ये याद रखना कि जिस तरह से जो दयाल जो दयालु प्रकृति के होते हैं वो परोपकारी होते हैं, ठीक है। और यहाँ पे इसका संबंध होगा दुखी, ठीक है। यहाँ पे जो ये वाला पोर्शन है ना, यहाँ पे हो जाए क्या, दुखी, ठीक है। और देखते हैं एक दो क्वेश्चन, जैसे चार मीनार का संबंध भारत से है, तो पिरामिड का संबंध किससे होगा, क्वेश्चन मार्क। तो जैसा कि हम यहाँ पे देख रहे हैं कि चार मीनार कहाँ पे है, भारत में, ठीक है। उसी तरह से पिरामिड जो होता है वो किस कंट्री में, ये चीज़ मुझे याद होना चाहिए। तो ऑप्शन में है वेटिकन, कनाडा, इंग्लैंड, मिस्र। तो याद रखना ये जो है मिस्र में है, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर हमारा ये सही जगह मिस्र में, ठीक है। उसी तरह से एक और क्वेश्चन देख लेते हैं। अखरोट का संबंध सैल से है, सैल का मतलब होता है उसका आवरण। उसी तरह से केला का संबंध किससे होगा? तो केला का संबंध जैसे अखरोट को सैल ढक के रखता है, उसी तरह से केले के ऊपर क्या होता है? छिलका, तो उसको छिलका ढक के रखेगा। तो इस तरह से जो है क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं और अब तक पूछे गए हैं। तो आई होप ये चीज़ें आपको समझ में आया होगा, ठीक है। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, क्योंकि नेक्स्ट टॉपिक के साथ और यही से रिलेटेड होगा, मतलब सेकेंड पोर्शन रहेगा। Thank you so much.